James Webb Space Telescope ने एक और अविश्वसनिय खोज की है. इस बार प्रारंभिक ब्रहमांड में अब तक देखी गई सबसे धुंधली आकाश गंगा को खोजा गया है, जिसे JD-1 नाम दिया गया है. यह आकाश गंगा इतनी दूर है कि इसकी रौश्णी को हम तक पहुँचने में तेरा पातीन अरब साल लग गए हैं. इसका मतलब है कि हम हैं. इसे ऐसे देखें जैसे यह तब था जब ब्रहमांड केवल कुछ सौ मिलियन वर्ष पुराना था. इसकी वर्तमान आयुका केवल एक अंश, JD1 एक छोटी अती धूमिल आकाश गंगा है. यह इतनी धूमिल है कि यह पिछली दूरबीनों के लिए अद्रिश्य रही होगी. इसमें एक हमारे सूर्य के द्रव्यमान का लगभग 10,000 गुना और प्रतिवर्ष लगभग 100 द्रव्यमान की दर से तारे बन रहे ह JD1 संभवतह ब्रह्मान्ड में बनने वाली पहली आकाश गंगाओं में से एक है और यह हमें यह समझने में मदद कर रही है कि समय के साथ आकाश गंगाओं कैसे विकसित हुई.